Dear student, यदि आप भी 2022 का पेपर दे चुके हैं और रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं तो आज आपका रिजल्ट का इंतजार खत्म हो जाएगा। आपको इस video में पता चल जाएगा कि कब हमारा यूपी बोर्ड का रिजल्ट आने वाला है। बिल्कुल मैं एक्यूरेट डेट बताऊंगा क्योंकि यहाँ पे ऑफिशियली क्या किया गया, इस डेट को जारी किया गया है। तो video को लास्ट तक देखिए, सारी चीज़ आपको पता चल जाएगा। लास्ट में मैं बता दूंगा कि कब आपका रिजल्ट आएगा। मैं official website भी बताऊंगा जहाँ से इजीली आप रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए पहले कुछ चीज़ों को हम लोग जान लेते हैं। तो स्टूडेंट आपको पता है कि यूपी बोर्ड की परीक्षा 24 मार्च से शुरू होकर 13 अप्रैल 2022 तक आयोजित की गई थी। इस साल यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा में कुल इक्यावन लाख बानवे हज़ार छः सौ नवासी स्टूडेंट ने क्या किया था, रजिस्ट्रेशन कराया। इनमें से सैंतालीस लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ उनचास स्टूडेंट परीक्षा में शामिल हुए। इनमें से दसवीं कक्षा में पच्चीस लाख पच्चीस हज़ार सात स्टूडेंट शामिल हुए थे। बारहवीं कक्षा की बात करें तो इनमें बाईस लाख पचास हज़ार सात सौ बयालीस स्टूडेंट शामिल हुए थे। आपको ये चीज़ें पता होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं कौन सी इन्फॉर्मेशन है। स्टूडेंट video को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि लास्ट में मैं दिखाऊंगा कि वो कौन सा डेट है जब आपको यूपी बोर्ड का रिजल्ट आने वाला है। तो मैं कुछ चीज़ें और भी बता देता हूं, जैसे कितने नंबर के क्वेश्चन गलत आए थे और कितने एक्स्ट्रा नंबर आपको मिलने वाले हैं। तो वो भी चीज़ें मैं क्या करता हूं बता देता हूं, उसके बाद आपको दिखा दूंगा ईजिली कि कब हमारा बोर्ड का रिजल्ट आएगा। तो देखिए स्टूडेंट, अगला जो इन्फॉर्मेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये कह रहा है कि इन विषयों में दिए जाएंगे एक्स्ट्रा मार्क। यूपी बोर्ड की परीक्षा में कई प्रश्न ऐसे आए थे जो या तो सिलेबस से बाहर थे या फिर गलत है। ऐसे में छात्रों को बोर्ड ने इन प्रश्नों के लिए एक्स्ट्रा नंबर देने का फैसला किया है। जानकारी के मुताबिक जो सवाल सिलेबस से बाहर से है या गलत है उनके लिए छात्रों को पूरे नंबर दिए जाएंगे। देखिए आपने प्रश्न को लिखा हो, मतलब उसका उत्तर लिखा हो या न लिखा हो, आपको क्या होगा पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। मैं बता दूं कि कुल सोलह विषयों में एक सौ दो प्रश्न या तो सिलेबस से बाहर है या उत्तर के विकल्प में विसंगति यानी कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, तो इसका भी आपको लाभ मिलने वाला हो। एक और नया नियम यहाँ पे लगा हुआ है कि जिनका हैंडराइटिंग अच्छा होगा उनको एक्स्ट्रा नंबर भी मिलने वाला है। तो जो लोग बढ़िया से लिखे होंगे काफ़ी अच्छा नंबर इस बार मिलने वाला है। तो बहुत बढ़िया ये मतलब फैसला है यूपी बोर्ड का। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि किस तारीख को हमारा शासन ने क्या किया है, बताया है कि हमारा रिजल्ट आने वाला है। तो चलिए इस video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहता है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि मेरे चैनल पर क्लास इलेवंथ का लाइव क्लासेज स्टार्ट हो गया है। मैं बिल्कुल फ्री में लाइव क्लासेज आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। कुछ चैप्टर मैंने पढ़ा भी दिया है, मैं इंग्लिश में साइंस पढ़ाता हूं। अगर आपने मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो वहां पे ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके मदद से इजीली आप पीडीएफ नोट पा सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट आपको बता देते हैं कि हमारा रिजल्ट कब आने वाला है। तो लिखा हुआ है कि देखिएगा, शासन को भेजे गए प्रस्ताव में यूपी बोर्ड ने जून के दूसरे सप्ताह में रिजल्ट घोषित करने की बात कही है। दूसरे सप्ताह का मतलब पंद्रह तारीख के से पहले या पंद्रह तारीख के बाद क्या हो सकता है, हमारा रिजल्ट आ सकता है। बहुत सारे न्यूज़ों पर आप देखे होंगे कि मई में बताया जा रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या है, मई में रिजल्ट हमारा नहीं आना वाला है, हमारा जून में ही रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे आगे बता रहा है कि यूपी बोर्ड ने रिजल्ट जारी करने के लिए तैयारियाँ शुरू कर दी है। नतीजों की घोषणा के बाद छात्र अपना रिजल्ट आसानी से official website आप देख सकते हैं UP results dot N I C dot in पर जाकर चेक कर सकेंगे। यूपी बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन इक्यावन लाख बानवे हज़ार छः सौ नवासी छात्रों में से सैंतालीस लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ उनचास छात्र परीक्षा में शामिल हुए थे। तो इसी वेबसाइट पर आपको आ, मतलब रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। अगर मेरे चैनल से जुड़े रहते हैं, सब्सक्राइब किए रहते हैं, मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहते हैं, तो अगर होता है जैसे रिजल्ट जब आता है तो बहुत सारे वेबसाइटें काम नहीं करता, तो मैं क्या करूंगा, कुछ ऑफिशियल मतलब वेबसाइट का लिंक दे दूंगा जहां के से इजीली क्या कर सकते हैं आप रिजल्ट को डाउनलोड कर लेंगे। वो वेबसाइट क्या होता है, क्रैक नहीं होता है, एक ही वेबसाइट नहीं होता है, बहुत सारे वेबसाइट वहां पे जारी किए जाते हैं। तो उसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। जब भी रिजल्ट जारी होता है सब कुछ आपको बताया जाता है, हर एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया जाता है। तो चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। वीडियो अगर अभी आपने लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक कर देंगे और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताया क्या ये जानकारी आपको सही लगा है कि नहीं लगा है, ऐसी जानकारी आपको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। तो मिलता है किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।